दोस्तों, सत्तर के दशक के अंत में और अस्सी के दशक की शुरुआत में बॉलीवुड के डायरेक्टर्स को एक नया नुस्खा मिला था फिल्म को हिट करवा देने का। यह नुस्खा था साउथ की फिल्मों को हिंदी में रीमेक करने का। इस बात में सबसे आगे रहे अभिनेता जितेंद्र। उनकी सत्तर के दशक के अंत की और अस्सी के दशक की शुरुआत की हर दूसरी film south Indian hit film की रीमेक हुआ करती थी। दोस्तों, जितेंद्र हमेशा साउथ इंडिया की कमर्शियल फिल्मों को रीमेक करवाया करते थे। साउथ के कई बड़े डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर उनके घर के बाहर लाइन लगाए खड़े रहते थे। बैनर भी उनके घर का ही था जिसे उनके भाई देखा करते थे। दोस्तों, कई डायरेक्टर्स ऐसे भी हुए जिन्होंने साउथ इंडिया की सीरियस और सस्पेंस फिल्मों को हिंदी में रीमेक किया। इन डायरेक्टर्स में सबसे पहले नाम आता है शेखर कपूर का। शेखर कपूर ने पहली ही फिल्म मासूम का डायरेक्शन करके इंडस्ट्री को बता दिया कि वे क्या जगह बॉलीवुड में रखते हैं। लेकिन दोस्तों, कम ही दर्शकों को पता होगा कि साल 1983 में आई शेखर कपूर के डायरेक्शन से सजी बेहतरीन फिल्म मासूम साल 1982 में रिलीज हुई मलयालम फिल्म ओलांगल की हिंदी में रीमेक है। सबसे कमाल की बात तो यह रही कि जो रोल फिल्म मासूम में नसीरुद्दीन शाह ने निभाया था, वह रोल मलयालम फिल्म में बॉलीवुड एक्टर अमोल पालेकर ने निभाया था। बहरहाल दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड की ऐसी एक एक्शन क्राइम ड्रामा रोमांटिक और थ्रिलर फिल्म की, जो कि उस डायरेक्टर की एकमात्र हिट फिल्म भी रही थी और यह फिल्म भी थी मलयालम फिल्म की हिंदी रीमेक। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साल 1988 के जून महीने की तीन तारीख के दिन रिलीज Govinda और नीलम स्टारर फिल्म Hatya के बारे में। इस फिल्म Hatya को डायरेक्ट किया था Govinda के बड़े भाई कीर्ति कुमार ने। दोस्तों, डायरेक्टर कीर्ति कुमार की यह एज ए डायरेक्टर पहली और एकमात्र हिट फिल्म है। कीर्ति कुमार ने डायरेक्शन के अलावा कई फिल्मों में एज ए एक्टर काम भी किया। फिल्म Hatya के बाद उन्होंने कई फिल्में डायरेक्ट की, जैसे दो आंखें बारह हाथ, नसीब, आंटी नंबर वन, प्यार दीवाना होता है और साल 2000 में आई फिल्म सुख। कीर्ति कुमार ने कई फिल्मों में अभिनय भी किया, जैसे मेरा लहू, घर में राम गली में श्याम, उस्ताद, राधा का संगम, बाज और भाग्यवान। दोस्तों, Govinda के भाई कीर्ति कुमार ने इस फिल्म Hatya में एक छोटा सा रोल भी प्ले किया था। यह रोल था एक पुलिस वाले का। जब Govinda को पुलिस पकड़ कर ले जाती है तो जो पुलिस वाला Govinda को जेल में धकेलता है वह इस फिल्म के डायरेक्टर और Govinda के बड़े भाई कीर्ति कुमार ही हैं। दोस्तों, यह फिल्म Hatya Govinda की होम प्रोडक्शन फिल्म थी। इस फिल्म की Making के समय Govinda कोई ज़्यादा बड़े एक्टर नहीं थे। Govinda की पहली साइन की हुई फिल्म थी उनके मामा की फिल्म तन बदन, जो कि साल 1986 में रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म Hatya से पहले उनकी फिल्म इल्ज़ाम से वे लाइट में आए थे। इसके अलावा उनकी लव 86, सदा सुहागन, दादागिरी, प्यार करके देखो, मेरा लहू, मरते दम तक, खुदगर्ज और सिंदूर जैसी फिल्में रिलीज़ हुई थी। दोस्तों, इस फिल्म Hatya से जुड़ी और मज़ेदार बातें जानने से पहले आइए जानते हैं कि इस फिल्म के मुख्य और सहायक कलाकार कौन-कौन थे।
इस फिल्म में अभिनय कर रहे थे Govinda, नीलम, राजकिरण, अनुपम खेर, बाबू एंथोनी, बेबी सुजीता, ओम शिवपुरी, सत्यन कपूर, सतीश कौल, राकेश बेदी, जॉनी लीवर, विकास आनंद, अपराजिता और Govinda के भांजे कृष्णा अभिषेक। दोस्तों, ये फिल्म Hatya साल 1986 में रिलीज मलयालम फिल्म पुविनु पुथिया पुंथेनल की ऑफिशियल हिंदी रीमेक थी। उस फिल्म में लीड रोल साउथ के सुपरस्टार ममूटी ने प्ले किया था और उनकी हीरोइन बनी थी नादिया मोइडू। दरअसल दोस्तों, यह मलयालम फिल्म भी इंस्पायर्ड थी हैरिसन फोर्ड अभिनीत साल 1985 में रिलीज फिल्म wittness से। इस फिल्म Hatya की कहानी लिखी थी फाजिल ने, जिन्होंने मूल मलयालम फिल्म की कहानी भी लिखी थी। इस फिल्म के डायलॉग लिखे थे कादर खान ने और फिल्म का स्क्रीन प्ले लिखा था केशव राठौड़ ने। दोस्तों, इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था Govinda और उनके भाई कीर्ति कुमार ने मिलकर। दोस्तों, करियर के चंद ही सालों में Govinda को यह फिल्म प्रोड्यूस करनी पड़ी, इसके पीछे भी एक कहानी है। जब Govinda ने मूल मलयालम फिल्म देखी थी तो उन्हें इस फिल्म का कंसेप्ट बहुत पसंद आया था। उन्होंने उस फिल्म के राइट्स बहुत सारे पैसे देकर खरीद लिए थे। Govinda को लग रहा था कि यह फिल्म उन्हें इंडस्ट्री में एज ए एक्टर प्रूव करेगी, लेकिन जब Govinda इस फिल्म को लेकर निर्माताओं के पास गए तो उन्होंने फिल्म बनाने के बजाय उन्हें फिल्म के अधिकार बेचने को कहा। कई निर्माताओं का यह मत था कि Govinda अभी खुद बच्चे जैसे दिखाई देते हैं तो उन्हें एक बच्चे के गार्जियन के रूप में दर्शक कैसे स्वीकार करेंगे। दोस्तों, तब मजबूर होकर Govinda ने अपने भाई के साथ मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस करने का फैसला किया। जब Govinda इस फिल्म के राइट्स खरीदकर इस पर फिल्म बना रहे थे, तब तक इस फिल्म के तीन रीमेक ऑलरेडी बन चुके थे। तमिल में इसे बनाया गया था साल 1987 में पोइजी वसीलिल नाम से, जिसमें लीड रोल प्ले किया था बाहुबली में कटप्पा बने सत्यराज ने और विलेन की भूमिका में थे रघुवरन। तेलुगु में इसे इसी साल यानी कि साल 1987 में बनाया गया पासीवाड़ी प्रणाम के नाम से चिरंजीवी के साथ और फिल्म के विलेन थे फिर से रघुवरन। कन्नड़ में भी इसे साल 1987 में बनाया गया आपड़ बंधवा के नाम से, जिसमें थे अभिनेता अमरीश। दोस्तों, हिंदी में बनी फिल्म Hatya के अलावा इन चारों फिल्मों में दो चीज़ें कॉमन रही। एक तो यह कि इन पांचों फिल्मों में बच्चे की भूमिका एक ही बच्ची ने निभाई थी, जिसका नाम था बेबी सुजीता, जो कि आज की डेट में साउथ की फिल्मों और टीवी की फेमस एक्ट्रेस हैं। दूसरी कॉमन चीज़ इन पांचों फिल्मों में यह रही कि जो आदमी अक्सर विलेन के लिए इतने सारे खून करता है, जो पूरी फिल्म में उस बच्ची को मारने के लिए घूमता रहता है, उसकी भूमिका सारी फिल्मों में एक ही एक्टर ने निभाई थी, उसका नाम था बाबू एंथोनी। यह एक्टर बाबू एंथोनी की एकमात्र फेमस हिंदी फिल्म है। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि साउथ की चारों फिल्मों में बच्चे का किरदार बेबी सुजीता ने निभाया था। बेबी सुजीता साल 1987 के समय इतनी बिजी थी कि फिल्म Hatya में काम करने के लिए उनके पेरेंट्स ने मना कर दिया था। तब फिल्म में बच्चे वाले रोल के लिए Govinda और उनके भाई कीर्ति कुमार ने अपने भांजे कृष्णा अभिषेक को साइन किया था। दोस्तों, अगर आप फिल्म Hatya का इनिशियली रिलीज पोस्टर देखेंगे तो पोस्टर में जो बच्चा Govinda की टांग पकड़े हुए खड़ा है वह कृष्णा अभिषेक ही है। एक तरह से माना जाए तो यह कृष्णा अभिषेक का बॉलीवुड डेब्यू था, लेकिन बाद में बेबी सुजीता के पेरेंट्स मान गए और फिल्म में बेबी सुजीता ने ही वह रोल प्ले किया था। दोस्तों, कादर खान ने इस फिल्म के डायलॉग लिखे थे। उन्हें इस फिल्म में एक भूमिका निभानी थी, लेकिन किसी कारणवश वे वह भूमिका नहीं निभा पाए।
फिल्म Hatya के लीड विलेन थे अनुपम खेर। अनुपम खेर ने साल 1988 में Govinda की तीन फिल्मों में विलेन का कैरेक्टर निभाया था। ये फिल्में थी पाप को जलाकर राख कर दूंगा, घर में राम गली में श्याम और यह फिल्म Hatya. दोस्तों, अभिनेता राजेश खन्ना एक्टर हैरिसन फोर्ड अभिनीत हॉलीवुड फिल्म wittness का हिंदी रीमेक बनाना चाहते थे। उस फिल्म का नाम उन्होंने पुलिस के पीछे पुलिस रखा था, लेकिन जब उन्हें पता लगा कि Govinda उसी फिल्म से इंस्पायर्ड होकर फिल्म Hatya बना रहे हैं तो उन्होंने अपनी फिल्म बंद कर दी। दोस्तों, इस फिल्म Hatya की Making में डायरेक्टर कीर्ति कुमार को अभिनेत्री नीलम से हमेशा परेशानी रही। वे अक्सर शूटिंग के लिए अपनी डेट्स देती और ऐन मौके पर कैंसिल कर देती, फिर बाद में कई बहाने बनाने लग जाती। अभिनेत्री नीलम ने इसके पीछे कारण बताया था उनका परिवार। अभिनेत्री नीलम की फैमिली ही उन्हें बार बार ऐसा करने को कहा करती थी, क्योंकि उनकी फैमिली नहीं चाहती थी कि वे आगे Govinda के साथ और काम करें। उनकी फैमिली ऐसा इसलिए करवा रही थी क्योंकि Govinda की मैक्सिमम फिल्में अभी फ्लॉप हो रही थी। दोस्तों, इस फिल्म Hatya में बेबी सुजीता Govinda को या या कहकर संबोधित करती है, जो कि आज बहुत ही पॉपुलर शब्द बन गया है। साल 2016 में आई टाइगर श्रॉफ की फिल्म बागी में गूंगे बहरे बच्चे की भूमिका निभाने वाले बच्चे ने भी टाइगर श्रॉफ को इसी तरह संबोधित किया था, जो कि इसी फिल्म Hatya से प्रेरित था। दोस्तों, फिल्म Hatya साल 1988 में कमाई के मामले में रही थी छठे नंबर पर और यह फिल्म हिट साबित हुई थी। इस फिल्म Hatya के म्यूजिक की बात करें तो इसका म्यूजिक सुपर हिट रहा था। इस फिल्म के गीत लिखे थे इंदिवर ने और संगीतबद्ध किया था बप्पी लहरी ने। इस फिल्म के एल्बम में कुल पाँच गीत रखे गए थे, जिन्हें अपनी अपनी आवाज़ें दी थी किशोर कुमार, यशुदास, मोहम्मद अजीज, आशा भोसले और सपना मुखर्जी ने। इस फिल्म के डायरेक्टर कीर्ति कुमार ने भी इस फिल्म के गीत को गाकर गायकी में अपने हाथ आजमाए थे। यह गीत थे मैं तो हूँ सबका और घूंघट के पटखोल। दोस्तों, इस फिल्म से यशुदास ने Govinda के लिए एकमात्र गाना गाया था। इस गीत के बोल थे जिंदगी महक जाती है। दोस्तों, फिल्म का एक गीत उन दिनों काफ़ी फेमस हुआ था जिसे मोहम्मद अजीज और सपना मुखर्जी ने गाया था। इस गीत के बोल थे मैं प्यार का पुजारी मुझे प्यार चाहिए। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ-साथ हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।